इस स्वभावएक है कि जो झो आचार सहिता का फालड नहीं करेगा या आचार सहिता तक है करके कि survives कि वाँव कि भाव की वाज़ाते, और यूथ आप बुलना है लगाता बोलतें, बोलतें, क्योंकि आपको चंकता में उक्सा पाधा करना हैbuilding डालने के लिए गई कि अउना आपने ऊप segundo करने ऐसे कारिवाई करने का उनका मैं समस्ता हूँ भाव यह नहीं रहा होगा जिसकी वज़े सुन पर कारवाई हो रही है भाव यही रहा होगा कि ज्यादा से ज्यादा बोट डाले अपना पूरा बोट डाले एक मही और बीजेपी गई जो बात हम लोग पहले दिन से कह रहे थे और नकेवल आज बात आई है बीच बीच में एक्सपर्ट लोगों ने भी कहा और अब कोट कह रहा है तो जो आपदा में यह जो निकाल ढूरते थे कि उन्हें कुछ मौका मिल जाए आपने देखा वैक्सिन जैसी कंपणी से भी बादी जन्ता पार्टी ने चंदा बसूर लिया वोचो उन पर क्या गुजरती होगी जिन पर वैक्सिन लगने के बाद सेटिफिकेट है 80% ऐसी आवादी है जिसको यह वैक्सिन लगी है और सर इसको कौन जवाब देगा यह तो आचार संकता से बड़ा उलंगन किया बीजेपी ने यह तो हमारे और आपके स्वास से खिलवार करती है यह सब प्रसाद मौरी ने कहा है और इनको जंता उक्सिजन नहीं देगी इनकी बाते मत सुनों इनकी बाते न सुनों राश्पिता महत्वगांदी कह गये हैं कि ना गलत सुनो ना गुलत कहूं तो यह कौन से लोग है किस रास्ते पर चलना है वही वोट का है आप नौकरी दे नहीं सकते हैं आज एक मई है आज दुनिया में लेवर डे मनाए जा रहा है उन्हें सोचना चाहिए कि जिन नौजवानों को उन्होंने ब्रोजगार रखा है और जो लेवर और्गनाशन की रिपोर्ट है वो यह कहती है कि भारत में 83% लोग ब्रोजगार हैं अगर भारत में 83% ब्रोजगार हैं और किसान दुखी है नौजमान की हाथ में नौकरी नहीं है पेपर लिग किया है तो इस बार भारती जंता पार्टी आईस्यू में जा जान आते हैं अगले जी सरीका जहां को सिपाल सिंग यादा मनें मंच से भारती जंता पार्टी को जिताने के लिए अपील की है तुम सुननी पाए ये सुननी पाए उनने का भाजबा को पहले जाने हरा दो कि बल्कि बताइए आप खरकाबाद में केस कर रहे हो यहां के डियम अधिकारी लगे हुए बीजेपी के पक्षमे काम करने के लिए फॉन कर रहे हैं अपने अधिकारियों के मात्रम से क्या वह आचार संक तक उलंगत नहीं है अगर मैंपूरी जिले के जिलादिकारी और त अधिकार इस तो रहे होता है आपने अपने दस साल में कोई जंता वो तो कुछ चो किया होता आपने जंता को क्या शोगिया गरीबी बिरोजगारी महगाई दे दी अधिकर इंडियों ने कहा है तो किसानों के लिया क्या गरेगे इंडिया गट बंदन वनेगा कि जानों का खर्ज माफ होगा नोजमानों के राख झाल झाल